हलो एबरीवन इस सद्ध्याय में अब हम लोग देखने जा रहे हैं वर्ब्स के बारे में वर्ब्स क्या है? वाट इज वर्ब्स? अप लोग अलड़ी जानते हैं वर्ब क्या है? एक वर्ब देखलू वर्ब is a word which says about the action of a person or a thing वर्ब किसी सेंटेंस का सबसे महतुपूर्ण सक्थ है जो यह बताता है कि कोई व्यक्ती या वस्तूफ क्या कर रहा है या क्या कर रहा था नहीं about the action, action के बारे में of a person or a thing या कह सकते हैं वर्ब इज डूइंग वर्ड कोई भी सेंटेंस बिना सब्जेक्ट और वर्ब का नहीं हो सकता है किसी भी सेंटेंस के लिए दो चीज़ रिक्वाइड है एक तो पहला सब्जेक्ट और उसके बाद वर्ब और यहां हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वर्ब के दो टू टाइप्स of वर्ब्स फर्स्ट एक पढ़ेंगे ट्रांजिटिव वर्ब और दूसरा इन्ट्रांजिटिव वर्ब इन्ट्रांजिटिव वर्ब यह दो वर्ब के बारे में मैं आप लोग को पताने जा रहा हूं और इन दो से ही competition में questions आते हैं और या exam में questions बहुत सारे आते हैं चलिए हम लोग देखते हैं मैं आपको यहां पर दो example देता हूं देखिए दब्वाय वाक्स डब्लू एल के एस वाक्स एक example और देता हूं दगर्ल इज स्लीपिंग अब आप दोनों sentence को देखकर मुझे बताईए कि sentence में subject कौन है और वर्ब कौन है कौन है subject दब्वाय फर्स संटेंस में और सेकंड में दगर्ल और वाक्स क्या है वर्ब है और स्लीपिंग क्या है वर्ब है तो यह हो गया हमारा subject और यह है हमारा वर्ब वर्ब यानि doing word कोई क्या कर रहा है वही हमारा हुआ verb फर्स्ट हम देखते हैं intransitive verb अकर्मक क्यिया जिस वर्ब का समूचा फल या असर subject करता तक ही सीमित रहे उसका असर उसके object पर नहीं पड़े तो उसका कोई object हो ही नहीं उस वर्ब को intransitive verb अकर्मक क्यिया कहते हैं कोई भी sentence जिसमें वर्ब का असर सिर्फ subject पर ही रहे अबजेक्ट पर नहीं रहे तो वैसे sentence को हम लोग कहते हैं वैसे sentence में उस वर्ब को कहते हैं intransitive verb जैसे the boy walks और the girl is sleeping में walks का असर सिर्फ boy subject पर ही रहता है और sleeping का असर सिर्फ girl पर ही रहता है तो हम यहां कह सकते हैं कि walk और sleep दोनों का दोनों हमारा intransitive verb है है अब इन दोनों sentence को देखिए राम reads a book, Mohan beats a dog अब यहां आप देखिएगा तो देखिएगा राम reads a book, राम किताब पढ़ता है लेकिन राम reads तो what reads तो book reads, what reads तो a book reads, Mohan beats a dog तो what beats a dog देख रहे हैं कि bit का जो असर है वो किस पर पढ़ रहा है, dog का और राम पढ़ता है तो उसका असर किस पर पढ़ रहा है, book पर clear है, तो intransitive verb में क्या होता है, कि जो असर होता है, वो object पर नहीं पढ़ता है जैसे देखिए, हमारा क्या sentence था, the boy works और एक sentence है, the girl is sleeping तो यहां देखिए, what works, the boy, sleeping इसका भी असर, girl पर ही पढ़ रहा है, तो यहां यह दोनों वाक और sleeping जो है हमारा intransitive verb है, और यहां इस sentence में read और book जो है, वो हमारा transitive verb है, transitive verb सकर्मक किरिया, जिस verb का समूशा फल या असर, object कर्म पर पढ़े, उसे transitive verb कहते हैं और जिसमें भी verb का समूशा फल या असर, object पर पढ़ता है, तो वैसे verb क्या कहते हैं? transitive verb, जैसे कि हमने इस example में दिखाया है, कि राम reads और book में reads का असर किस पर है, तो book पर bits का असर किस पर हो रहा है, तो dog पर मार रहा है, तो रो कौन रहा है, कुत्व, तो यहां पर हमारा read और bit, read and bit ये दोनों किया है, transitive verb है, अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा, कि हम कैसे identify करें, कि कौन हमारा transitive verb है, और कौन हमारा intransitive verb है, इस चीज़ को हम कैसे identify करें, transitive और intransitive तो सीख लिए, लेकिन किसी sentence में कौन transitive है और कौन intransitive है, वो कैसे समझे, तो इसके लिए हम लोग लगाते हैं, what, what से पता चलेगा, चलिए देखते हैं, कोई भी दिया हुआ, verb transitive है या नहीं, पहचानने का एक आसान तरीका है, सबसे आसान तरीका है, कि आप verb से पूझिए, what, क्या, और यदि उसका जवाब, object से मिल सकता है, तो वो verb transitive है, अन्य था, intransitive, आपको सिर्फ verb से सवाल करना है, अब what सवाल लगाईएगा, वर्ब पर, और यदि वो जवाब object से मिला, तो वो verb transitive, और अगर object से जवाब नहीं मिला, तो वो verb आपका intransitive रहेगा, उस sentence में, के लिए उस sentence में, जैसे, देखिए, यहाँ पर मैं कुछ sentence लिख रहा हूँ, ध्यान देंगे, I write, अब मैं यहाँ पर आप से सवाल किया, what right, तो यहाँ हमारे को जवाब मिल रहा है, वो object से नहीं मिल रहा है, और इसमें object है भी नहीं, तो यहाँ पर right जो है, वो हमारा intransitive verb है, he plays, what plays, तो यहाँ भी जवाब हमारे को कुछ नहीं मिल रहा है, object से, तो यह भी हमारा intransitive verb है, कोई object है नहीं, यहाँ देखिए, sentence में, I write a letter, अब यहाँ क्या है, I write a letter, तो यहाँ हम कहें, what right, क्या लिखता है, तो जवाब आया, later, है ना, a letter जवाब आया, this is object, और इस verb का असर इस object पर पढ़ रहा है, तो यह later जो है, पर असर पढ़ा, इसलिए यहाँ पर इस sentence में, right जो है, वो हमारा हो जाएगा, transitive verb, लेकिन यहाँ पर right जाए, intransitive, he plays cricket, what plays, सवाल किये, what plays, प्लेज, तो जवाब आपका क्या आएगा, cricket play, sir, cricket play, है ना, यानि आपका जो प्लेज का जो असर है, वो किस पर गया, object पर, जब प्लेज का असर object पर चला गया, तो प्लेज हमारा इस sentence में क्या हो गया, transitive verb, तो आप देख रहे हैं, कि verb का nature, sentence पर depend करता है, कि वो transitive है, कि intransitive है, I write a letter, हमने सवाल किया, write से, है ना, what write, तो जवाब मिल गया, I later, है ना, तो हमारा write यहाँ इस sentence में क्या हो गया, transitive, verb, clear है, तो अब हमें लगता है, कि आप किसी भी sentence में कौन सा verb transitive है, और कौन सा verb intransitive है, यह पता कर सकते हैं, अब देखिए, जैसे कि मैंने बताया, here I write और he plays, तो यहाँ पर क्या है, कोई object है ही नहीं, तो जब object है ही नहीं, तो यह दोनों sentence verb हमारा क्या हो जाएगा, intransitive हो जाएगा, यानि कहने का अर्थ हुआ मेरा, कि एक ही verb एक time में transitive हो सकता है, तो दूसरे time में intransitive हो सकता है, वो depend करता है sentence पर, कि sentence में उस verb का use कहा है, और कैसे है, इस परकार हम समझ सकते हैं, कि sing, no, understand, read, beat, drive, count, इत्यादी verb, transitive है, यह बात अलग है कि sentence में इन्हें हम transitive जैसा इस्तमाल कर रहे हैं, या intransitive जैसा, अर्था, subject और verb के बाद object रहने से ही verb, वो भर्व, transitive नहीं हो जाता है, transitive तभी होगा, अगर उस verb का असर object पर पड़े, यह चीज में है, कि कोई भी verb transitive तभी होगा, जब उसका असर object पर पड़े, अगर object पर असर नहीं पड़ेगा, तो वो भर्व हमारा transitive नहीं होगा, जैसे मैं आपको एक इंजामपल देता हूँ, the sun rises in the east, अब देखिए, the sun rises in the east, यहाँ the east object है, लेकिन यहाँ verb जो है, rises, इससे सवाल किये, what rises, what rises, तो जवाब आया, the sun, है न, जवाब क्या आया, sun, object से जवाब आया, नहीं, यह जवाब कहां से आ गया, subject से, यह जवाब जब हमारा object से नहीं आया, तो यह rises in transitive verb, कि लियर, अर्थात, वर्व को transitive जैसा इस्तमाल होने के लिए, यह जरूरी है कि वर्व का असर उस object पर पड़े, जैसे, राम reads a book, अब यहाँ आप सवाल किजिए, what reads, what reads, तो जवाब आया, a book reads, है न, कॉमिक्स नहीं, न, news paper नहीं, answer क्या आया, a books read, तो यानि reads का असर किस पर पड़ गया, a book पर पड़ा, इस object पर पड़ा, object तो है, और इस reads का असर किस पर पड़ रहा है, object पर पड़ रहा है, तो यहाँ पर reads कौन सा वर्व हो जाएगा, transitive verb, clear? अंग्रेजी में कोई भी वर्व हमेशा transitive या intransitive नहीं होता है, बलिक यह कहना चाहिए, कि अमूक sentence में, अमूक वर्व को transitive जैसा या intransitive जैसा वेभारित किया गया है, तो हम जानते हैं कि वर्व में sentence जो है, वो कभी transitive हो जाएगा, कभी किसी दूसरे sentence में intransitive हो जाएगा, वो depend करता है कि sentence में object है कि नहीं है, और वर्व का असल object पर पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, देखिए कुछ हम intransitive verb के example देखा रहे हैं, ponds dry up in summer, आप सवाल कीजिए dry up पर what लगाईए, what dry up, जवाब किस से मिला, ponds, ponds dry up, है न, object से जवाब मिला, नहीं, जवाब किस से मिला, subject से, तो dry up हमारा क्या हो जाएगा, intransitive verb, the child grows slowly, what grows, the child grows, जैसे ही what लगाएं ग्रोज पर, जवाब किस से मिला, subject से, object से नहीं मिला, तो हमारा ग्रोज क्या हो गया, intransitive, the train stopped here, what stopped, तो जवाब आया, train से, तो stopped हमारा क्या हो गया, subject है the train, और इससे जवाब मिला, तो हमारे को stopped क्या हो गया, intransitive, you play with Ram, what play, तो ये Ram से तो जवाब नहीं मिल रहा है, है न, you play with Ram, तो ये जवाब हमें object से नहीं मिल पा रहा है, you play with Ram, तो हमारे को ये sentence क्या हो जाएगा, intransitive, subject की तरफ से जवाब मिल रहा है, जवाब नहीं मिल रहा है, no reply from object, object reply नहीं आ रहा है, the horse seldom kicks, what kicks, कोई object नहीं है, तो यह kicks भी हमारा क्या हो गया, intranjitive हो गया, clear, तो हम लोग किसी भी sentence में वो ट्रांजिटिव है कि नहीं है, हम उस पर एक what लगाएंगे और देख लेंगे, object है कि नहीं, अगर नहीं है, और अगर है भी, और अगर उसका जवाब, what का जवाब यदि subject से मिल रहा है, object से नहीं मिल रहा है, तो वर्व हमारा उस sentence में क्या हो होगा, intransitive, देखिए, transitive verb, the sun dries up the pond, what dries up, क्या सुखाता है, तो pond जवाब मिला, इस sentence में किस से, pond से जवाब मिल गया, है न, तो यहां इस sentence में, object से जवाब मिल गया, pond से, तो इस sentence में, यह dries up हमारा किया हो गया, ट्रांजिटीव हो गया, a farmer grows crops, what grows, सवाल किया, what grows, तो जवाब आ गया, crops grows, जवाब किस से मिल रहा है, मैं, object से, subject से मिल रहा है, नहीं न, object से, तो यह grows हमारा क्या हो गया, ट्रांजिटीव वर्व हो गया, the driver stopped the train, what stopped, सवाल किया, what stopped, तो train stopped, car नहीं, train, तो stopped, object से जवाब मिला, तो हमारा stopped क्या हो गया, ट्रांजिटीव वर्व, यू प्ले क्रिकेट, तुम क्रिकेट खेलते हो, यू प्ले क्रिकेट, what play, object से जवाब मिल रहा है, कि क्रिकेट प्ले, तो हमारा play हो गया क्या, ट्रांजिटीव वर्व, the horse kicks the boy, what kicks, तो object, जवाब मिल रहा है, boy को kicks किया है, है न, boy को मारा है, boy को kick किया है, तो यह भी हमारा, ट्रांजिटीव, तो यदि जवाब हमें आने को मिलता है, object से, तो वो हमारा हो जाता है, क्या, ट्रांजिटीव, और जवाब यदि हमारे को object से नहीं मिला, तो वो हो जाता है, इंट्रांजिटीव, कुछ ही verb, चैसे come, go, fall, die, sleep, lie, verb, to be, इत्यादी हमेशा इंट्रांजिटीव होते हैं, याद रखेगा, come, go, fall, die, sleep, lie, और verb to be, इजम, आरवाजवे है, हमेशा इंट्रांजिटीव होते हैं, clear, always इंट्रांजिटीव रहते हैं, इसे याद रखेंगे, अर्थात, इंवर्ब का action, असर, subject तक ही सीमित रहता है, object पर कभी नहीं पढ़ सकता है, इंट्रांजिटीव की तरह कभी भी यूज नहीं किया जा सकता है, clear, अब निमलिखित sentences में, वर्ब कैसे इंट्रांजिटीव या ट्रांजिटीव है, यह अब आपको बताना है, क्या है ट्रांजिटीव है और इंट्रांजिटीव है और है तो कैसे है, यहां वर्ब कौन है, साइंस, अब मेरे को ये बताएए, क्या करें, वाट लगादें साइंस पर, वाट साइंस, तो ज़वाब आया हमें, दस अब रिभा में ब्लॉत से नहीं आ है इंट्रांजिटीव हो जाएगा इसमें, इंट्रांजिटीव वर्ब, i know your brother I know your brother तो वर्ब कौन है इसमें नो यह वर्ब हो गया वाट्नू सवाल लगाएं तो जवाब हमें आ गया ओब्चेक्ट योर ब्रदर वाट्नू तो योर ब्रदर है न तो यहाँ इस संटेंस में किया हो गया राँजेतिटीवर ब्रधर हमारा अबजेक्ट है सबजेक्ट तो सब से सुरूरू में होता है उसके बाद ही वर्ब होता है फार्ड है the conductor stopped the bus तो इसमें वर्ब कौन है? stopged वाट लगा दें वाट stop Six तो जबाब किस से आया? दबस stop असर वर्ब का किस पर पढ़ रहा है वर्ब पर तो यह क्या हो गया ट्रांजिटिव देखने हैं बहुत असानी से हम लोग पकड़ सकते हैं ट्रांजिटिव यह के इन ट्रांजिटिव इन ट्रांजिटिव यह हमारे को इन ट्रांजिटिव क्लियर नेक्ष देखते हैं He speaks too loudly He speaks too loudly What speaks तो कोई वर्ब से जवाब हमें नहीं मिल रहा है तो ये क्या हो गया Intransitive He speaks the truth He speaks the truth What speaks तो truth speaks सत्त बोलता है जवाब हमें object से आ गया तो देखिए Transitive तो देख रहे हैं उपर का sentence में speak Intransitive है तो नीचे का sentence में Transitive है ये जवाब object से आएगा तभी Transitive होगा Time changes all things तो changes यहां हमारे को वर्ब है तो what changes तो all things सारी चीजों को all things को object को तो यहां changes क्या हो गया Transitive अब आप आसानी से किसी भी sentence में Transitive है कि Intransitive है आप पकड़ सकते हैं देखे कुछ एग्जामपल मैं और देता हूं The Sun signs everything अब यहां देखें संदेंस को The Sun signs everything तो सवाल किये What signs तो everything पर तेएक चीज़ को है ना तो हमारा वर्ब science है पर तेएक चीज़ को तो Transitive हो गया Ram Sinks in the bathroom तो What Sinks जवाब नहीं आया तो bathroom में न What Sinks क्या गाता है तो वो तो नहीं है क्या गा रहा है वो पता नहीं ने चल रहा है तो यहां क्या हो गया यह Intransitive जवाब हमें object से नहीं आया इसलिए Intransitive Ram Sinks a Song अब इस sentence में देखिए Sinks verb है और What Sinks तो जवाब आया कि A Song पोएम नहीं Song तो यह क्या हो गया हमारे को Transitive जवाब हमारे को यहां object से आया इसलिए Sinks हमारे को Transitive चलिए फिर आप बताईए We eat three times a day वर्ब कोन है इत है बताईए Transitive एकि Intransitive Intransitive Very good क्योंकि जवाब हमें object से नहीं आ रहा है मैं पूस्ता What It तो यह नहीं दिया हुआ है कि Rice Sugar दाल कुछ भी नहीं बताईए हुआ three times a day यानि इत का असर object पर नहीं पढ़ रहा है sentence में इसलिए यहां पर sentence में it क्या है Intransitive Clear We It Rise अब यहां देखिए It क्या है Verb है अब यह बताईए इस sentence में It क्या है What लगा दिया What It तो जवाब आगिया Rise It तो Transitive है Clear Transitive Verb है He easily lifted the heavy weight अब lifted हमारा क्या है Verb है सवाल किये What lifted तो जवाब आया the heavy weight भारी वजन असानी से उठाता है तो Transitive है Birds fly in the air सवाल करते है What fly तो जवाब आगिया subject birds से तो Intransitive है तो अब मुझे लगता है कि अब आप किसी भी sentence made word Verb हमारा Transitive है Intransitive है यह आप असानी से पता कर लेंगे Thank you